इस वर्ल्ड का हर सक्सेसफुल पर्सन एक बात में जरूर बिलीव करता है कि टाइम इज मनी. जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसी वेब application की जिसको यूज करते हुए आप अपने Tally accounting सॉफ्टवेयर में 10x की स्पीड पे ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड कर सकते हो। No matter if you don't have any accounting background, even if you have no proper knowledge of Tally software, you can still record these high volume transactions like banking, purchase and sales. न सिर्फ इतना, आप अपने accounting सॉफ्टवेयर में इन ट्रांजैक्शंस को रिमोटली भी रिकॉर्ड कर सकते हो इस वेब application को यूज करते हुए जिसका नाम है Suvit. इस वेब application की सेटअप करना एक बेहद इजी काम है जिसे हम जस्ट फाइव मिनट में कर सकते हैं। आज के इस सेशन में मैं इसके पूरे प्रोसेस को डिटेल में डिस्कस करूंगा और साथ में एक लाइव डेमो के जरिए हर टाइप की ट्रांजैक्शन, चाहे वो banking हो, परचेज हो या फिर sales हो, विद GST और विद Inventory आपको रिकॉर्ड करके दिखाऊंगा एक लाइव डेमो के जरिए। हमारे इस प्रैक्टिकल के लिए हमारे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का नाम है भारत होम अप्लायंसेज, जिसके प्रोपराइटर का नाम है भारत भूषण, और ये उसके एक्सेस सेविंग बैंक की स्टेटमेंट है पीडीएफ फॉर्म में फर्स्ट अप्रैल से लेकर थर्टीएथ सितंबर तक, और ये उसके बाद नेक्स्ट पीरियड की है फर्स्ट अक्टूबर से थर्टी फर्स्ट मार्च तक। इसके अलावा ये हमारी फर्म की bank statement है एसबीआई करंट अकाउंट की Excel फॉर्मेट में। Suvit web application के जरिए इन bank स्टेटमेंट्स को हम डायरेक्टली सेंड कर सकते हैं अपने Tally accounting सॉफ्टवेयर में। न सिर्फ banking की ट्रांजैक्शंस, देखिए ये हमारी कुछ ट्रांजैक्शंस परचेज की हैं। हमारा ये बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन इलेक्ट्रॉनिक गुड्स में डील करता है, तो ये सारे आइटम इनवाइस हैं, इनमें प्रॉपर GST लगी है। ये अलग-अलग सप्लायर के बहुत सारे इनवाइसेस हैं और परचेज के साथ-साथ अब ये कुछ इनवाइस हमारी sales के भी हैं। ये भी प्रॉपर टैक्स इनवाइस हैं जो कि इंट्रा स्टेट भी हैं, इंटर स्टेट भी हैं, कैश भी हैं, क्रेडिट भी हैं। यानी ये बहुत सारी वैरायटी ऑफ ट्रांजैक्शंस हैं जिनको हम रिकॉर्ड करेंगे Suvit web application के जरिए एक रिकॉर्ड ड्यूरेशन में। तो चलिए सबसे पहले हम ओपन करते हैं Suvit वेब पोर्टल, जिसका यूआरएल है suvit dot I O, और बात करते हैं इसकी बेसिक सेटिंग्स की, जिसके लिए सबसे पहले तो हमें यहाँ पे साइन अप करना होगा, जो कि एक बहुत सिंपल सा ही स्टेप है। बहुत थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे रिक्वायर्ड है, जैसे कि हमारा नेम, ईमेल, मोबाइल नंबर और अपनी चॉइस का पासवर्ड। उसके बाद जैसे ही हम रजिस्टर पे क्लिक करते हैं हम सक्सेसफुली साइन अप हो जाएंगे और साथ में ये वेलकम स्क्रीन ओपन हो जाएगी, जिसमें इस वेब application को यूज़ करने के लिए सारे के सारे स्टेप्स हमें बताए गए हैं। गेट स्टार्टेड के बाद नेक्स्ट स्टेप में हमें इसके थ्री एलिमेंट्स के बारे में बताया गया है, जिसमें वेब application है, Tally कनेक्टर है और साथ में Tally सॉफ्टवेयर। लेकिन अब यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि इन थ्री एलिमेंट्स का रोल क्या है और ये काम कैसे करते हैं। देखिए, हमारे जिस पीसी पे Tally सॉफ्टवेयर है उसी पे हमें Suvit कनेक्टर भी इंस्टॉल करना है। और रही बात वेब application की, उसे हम किसी दूसरे पीसी पे भी ऑपरेट कर सकते हैं, रिमोटली भी कंट्रोल कर सकते हैं और चाहें तो ये सारा काम सेम पीसी पे भी कर सकते हैं। अब जो हमारी ट्रांजैक्शन फाइल्स हैं, bank स्टेटमेंट्स हैं, उनको हम इस वेब application पे अपलोड करेंगे और फिर यहाँ से ये डाटा इंटरनेट के जरिए इस Suvit कनेक्टर में आएगा और फिर इस कनेक्टर से Tally Prime में जाएगा। यानी अब हमारे जिस पीसी में Tally सॉफ्टवेयर है उसमें हमें यहाँ से Tally कनेक्टर को डाउनलोड करके इंस्टॉल करना होगा। डाउनलोड करने के लिए ई फाइल हमें यहाँ से मिल जाएगी। इसमें हमारे पास दो चॉइस हैं, 32 बिट एंड 64 बिट, जो कि हमें अपने ऑपरेटिंग सिस्टम को चेक करके डाउनलोड करनी होती है। वैसे अगर हमारे पीसी पे Tally Prime इंस्टॉल्ड है, इट मीन्स हमारा ओ एस सिक्सटी फोर बिट ही होगा। चलिए अब हमारा Tally कनेक्टर तो इंस्टॉल हो चुका है, लेकिन फ़िलहाल हम इसे क्लोज करके अपने फाइनल स्टेप की बात करेंगे, जो कि है सिंक कंपनी फ्रॉम Tally. देखिए ये हमारी वेब एप्लीकेशन का डैशबोर्ड है और अब इसे यूज़ करने के लिए सबसे पहले तो हमें अपने प्रोफाइल को वेरीफाई करना होगा, जिसके लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद माई प्रोफाइल में जाएंगे। हमें अपनी ईमेल को वेरीफाई करने के लिए यहाँ पे क्लिक करना है। फिर जो ईमेल पे ओटीपी आएगा उसे एंटर करने के बाद वेरीफाई करना है और ऐसे ही मोबाइल को भी हमें ओटीपी के साथ यहाँ पे वेरीफाई करना। और इस वेरिफिकेशन के साथ ही हमारा full functional web portal ready है, हम इस पे काम कर सकते हैं। और अब ये बेसिक सेटअप कंप्लीट होने के बाद हम बात करेंगे कि Tally सॉफ्टवेयर में ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करने का प्रोसीजर क्या रहेगा, जिसके लिए सबसे पहले तो हम अपनी टारगेट कंपनी को सिलेक्ट करेंगे, जैसे कि हमारे इस केस में भारत होम अप्लायंसेज है। और फिर यहाँ पे हमारा नेक्स्ट स्टेप है Suvit के इस Tally कनेक्टर को ओपन करके हम अपने उसी यूज़र पासवर्ड के साथ इसमें साइन इन करेंगे। देखिए जब हम इस कनेक्टर में फर्स्ट टाइम लॉगिन करते हैं तो ये हमारे Tally सॉफ्टवेयर के सीरियल नंबर को ऑटोमेटिकली ही डिडक्ट कर लेगा। बस अब यहाँ हमें येस पे क्लिक करना है, जिसके बाद ये सीरियल नंबर कनेक्टर में ऐड हो जाएगा। यानी सॉफ्टवेयर और कनेक्टर अब आपस में लिंक हो चुके हैं। और अब हमें अपनी टारगेट कंपनी भी यहाँ पे ऐड करनी है, जिसके लिए जैसे ही हम यहाँ ऐड कंपनी पे क्लिक करते हैं उन कंपनीज की लिस्ट यहाँ पे ऑटोमेटिकली रिफ्लेक्ट हो जाएगी जो कि हमारे Tally सॉफ्टवेयर में प्रेजेंटली सिलेक्टेड हैं। जिस कंपनी को हम यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं उसे हमें सब्सक्राइब करना होगा और जैसे ही ये प्रोसेस कंप्लीट होगा हमारी टारगेट कंपनी यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगी। देखिए एक बात हमें यहाँ ख़ास तौर पे ध्यान रखनी है कि ये कनेक्टर उसी सिचुएशन में वर्क करता है जब ये इंटरनेट और Tally दोनों के साथ कनेक्टेड हो। तो चलिए अब हम कनेक्टर और Tally सॉफ्टवेयर को करते हैं मिनिमाइज और ओपन करते हैं Suvit Web Application, जिसके जरिए बेसिकली हमारी ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड होंगी। इसमें भी सबसे पहले हमें साइन इन करना होगा। यूज़र पासवर्ड हमारा वही रहेगा जो कि हमने रजिस्टर किया था। लॉगिन होते ही डैशबोर्ड ओपन होगा, जिसमें हमें अपनी प्रीवियस फाइल्स और ट्रांजैक्शंस की डिटेल दिखाई देगी। और जैसे ही हम इसके नेक्स्ट ऑप्शन माई कंपनी पे क्लिक करेंगे तो जो कंपनी हमारे Tally कनेक्टर के साथ कनेक्टेड है वो यहाँ पे शो हो जाएंगी। यानी इसी में हम अपनी बिजनेस ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड कर पाएंगे, जिनके लिए ऑप्शन हमें इसके नीचे दिए गए हैं। जैसे banking की ट्रांजैक्शंस को हम यहाँ पे रिकॉर्ड कर पाएंगे, उसके बाद sales का ऑप्शन है, इसमें भी हम अलग अलग मेथड से ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड कर सकते हैं। और फिर उसके नीचे परचेज ट्रांजैक्शंस का ऑप्शन है, इसमें भी हम अलग अलग सोर्सेज से ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड कर पाएंगे। न सिर्फ ये ट्रांजैक्शंस बल्कि हम बल्क में मास्टर्स भी यानी अकाउंट्स भी क्रिएट कर सकते हैं इस वेब एप्लीकेशन के जरिए। तो चलिए अब हम कुछ ट्रांजैक्शंस प्रैक्टिकली रिकॉर्ड करके देखते हैं।
लेकिन उससे पहले अगर हम प्रीवियस स्टेटस की बात करें तो अभी तक हमने इस वेब application के जरिए कोई भी फाइल रिकॉर्ड नहीं की, जैसे कि हम यहाँ डैशबोर्ड में देख सकते हैं। और अब हम ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करने से पहले एक बार फिर से माई कंपनी ऑप्शन में आएंगे और यहाँ हमें एक्शन पे क्लिक करके लेजर्स को सिंक करना है। देखिए इस ऑप्शन के जरिए जो मास्टर्स यानी अकाउंट्स हमारे Tally accounting सॉफ्टवेयर में ऑलरेडी क्रिएटेड हैं वो हमारी इस वेब application में अपडेट हो जाएंगे। उसके बाद यहाँ व्यू लेजर पे क्लिक करके उन सारे अकाउंट्स को हम देख भी सकते हैं। और अगर हम चाहें इन सारे मास्टर्स को अपने Tally Prime accounting सॉफ्टवेयर के साथ भी मैच कर सकते हैं, जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं हमारे Tally सॉफ्टवेयर में सारे के सारे अकाउंट्स ऑलरेडी क्रिएटेड हैं, इवन आइटम्स के अकाउंट भी क्रिएटेड हैं, यानी यहाँ से ये सारे अकाउंट हमारी इस Suvit Web Application में ट्रांसफ़र हो चुके हैं। और अगर ऐसा कोई अकाउंट भी है जो फिलहाल हमारे Tally सॉफ्टवेयर में क्रिएटेड नहीं है तो डायरेक्टली हम उसको यहाँ से भी क्रिएट कर सकते हैं। चलिए अब हम banking ऑप्शंस को यूज़ करते हुए अपनी bank statement की ट्रांजेक्शन्स को एक्सपोर्ट करते हैं Tally accounting सॉफ्टवेयर में, जिसके लिए सबसे पहले तो हमें अपनी bank statement यहाँ पे क्लिक करके इंपोर्ट करनी होगी। इसमें यहाँ पे हमें अपनी कंपनी को सिलेक्ट करना है एंड then यहाँ पे हमें अपने उस बैंक अकाउंट को सिलेक्ट करना है जिसकी स्टेटमेंट को हम अपलोड करना चाहते हैं, जैसे हमारे केस में एक्सेस सेविंग बैंक अकाउंट है। और फिर bank statement को अपलोड करने के लिए यहाँ से भी हम फाइल को सिलेक्ट कर सकते हैं या फिर उस फाइल को हम डायरेक्टली भी यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं, जिसके बाद उस फाइल का नाम हमें यहाँ पे दिखाई देगा। अब इस फाइल को अपलोड करने के लिए हमें जस्ट यहाँ पे क्लिक करना है। देखिए फाइल अपलोड होने के बाद ये प्रोसेस होती है जिसमें कुछ टाइम लग सकता है, जिसकी डिटेल हमने यहाँ पे मेंशन की है, लेकिन आमतौर पे इसमें इतना टाइम नहीं लगता, कुछ ही देर में ये प्रोसेस हो जाती है। जैसे कि हमारे इस केस में ये एक पीडीएफ फाइल है और इसकी प्रोसेसिंग को कंप्लीट होने में कुछ ही सेकंड्स लगे। प्रोसेस होने के बाद वैसे तो इस फाइल की समरी हमें यहाँ पे भी दिखाई देगी, जैसे number of transactions, statement date, लेकिन इसे आगे फर्दर ओपन करने के लिए हमें क्लिक करना है बैंक नेम पे। अब देखिए ये कंप्लीट bank statement यहाँ पे कैप्चर हो चुकी है, जिसमें टोटल 79 ट्रांजैक्शंस थी। जैसे कि एक बात हम सारे बहुत अच्छे से जानते हैं कि डबल एंट्री सिस्टम के अकॉर्डिंगली हर ट्रांजैक्शन दो अकाउंट में रिकॉर्ड होती है। और अगर हम अपनी इन ट्रांजैक्शंस की बात करें, हर ट्रांजैक्शन में एक साइड तो एक्सेस बैंक सेविंग अकाउंट होगा ही होगा, जिसको हम ऑलरेडी सिलेक्ट कर ही चुके हैं। बस अब बात आती है उस ट्रांजैक्शन के अपोजिट अकाउंट की, जिसको हमें यहाँ से सिलेक्ट करना है। और इसे सेलेक्ट करने के भी हमारे पास यहाँ कई मेथड अवेलेबल हैं, जैसे कि यहाँ पे हम वन बाय वन करके भी सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर वो सारी ट्रांजैक्शन जो किसी एक ही पर्टिकुलर अकाउंट से बिलोंग करती हैं उनको सिलेक्ट करके एक साथ भी यहाँ पे अकाउंट को अपडेट किया जा सकता है। जैसे कि हमारी ये सेकंड ट्रांजैक्शन कार लोन की ईएमआई से रिलेटेड है, जो कि हर महीने जाती है।
अब इन सारी ट्रांजैक्शंस को एक साथ सेलेक्ट करने के लिए यहाँ डिस्क्रिप्शन में हम कुछ ऐसे वर्ड टाइप करेंगे जो कि सभी में कॉमन हो, जिसके बाद उस वर्ड से रिलेटेड सारी ट्रांजैक्शंस यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाएंगी और फिर यहाँ पे क्लिक करके इन सबको हम एक साथ सेलेक्ट कर लेंगे। एंड then इन सभी ट्रांजैक्शंस में लेजर अकाउंट को एक साथ अपडेट करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और जो हमारा रेलिवेंट अकाउंट होगा, जैसे कि हमारे इस केस में Axis bank car loan account है, उसे जैसे ही हम सेलेक्ट करेंगे सभी में ये अकाउंट अपडेट हो जाएगा। और फिर जैसे ही हम यहाँ से डिस्क्रिप्शन को क्लियर करते हैं, अगेन सभी ट्रांजैक्शंस यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाएंगी। और अब इसी प्रोसेस को रिपीट करते हुए हम रिमेनिंग ट्रांजैक्शंस में भी लेजर अकाउंट को अपडेट करेंगे। जैसे कि अब हम कैश डिपॉजिटेड से रिलेटेड ट्रांजैक्शंस को लेते हैं। देखिए, एक बात और यहाँ हमें ख़ास तौर पे ध्यान रखनी है कि सभी ट्रांजैक्शंस में न सिर्फ हमें लेजर अकाउंट अपडेट करना है, बल्कि उसका रेलिवेंट वॉचर टाइप क्या है, अगर वो प्रॉपरली सिलेक्टेड नहीं है तो उसे भी हम चेंज करेंगे। जैसे कि Tally सॉफ्टवेयर में ये सारी ट्रांजैक्शंस कॉन्ट्रा वॉचर टाइप में रिकॉर्ड होती हैं तो उसको भी हम अकॉर्डिंगली यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, सभी ट्रांजैक्शंस पे ये अप्लाई हो जाएगा। अगेन हम सिलेक्ट करके अब लेजर को अपडेट करेंगे जो कि कैश अकाउंट रहेगा। और अब फिर ये डिस्क्रिप्शन क्लियर करके सारी प्रोग्रेस हम यहाँ पे देख सकते हैं। कैश डिपॉजिटेड के साथ साथ हम बात करते हैं कैश विड्रॉवल की, जो कि हम एटीएम के जरिए ज़्यादातर करते हैं। अब इन सारी ट्रांजैक्शंस को भी एक साथ सेलेक्ट करके सबसे पहले हम इसका वॉचर टाइप सेट करेंगे जो कि कॉन्ट्रा विड्रॉवल है, एंड then again select करके इसमें भी हम कैश लेजर अकाउंट को अपडेट करेंगे। अब अगर हम अपने प्रेजेंट स्टेटस की बात करें तो कुछ ट्रांजैक्शंस में अकाउंट अपडेट हो चुके हैं और कुछ में अभी पेंडिंग है, लेकिन साथ के साथ इस फाइल को हमें सेव जरूर करते रहना चाहिए। वैसे लेजर अकाउंट अपडेट करने के हमारे इस प्रोसेस को और इजी करने के लिए हमें यहाँ पे कुछ फिल्टर भी मिलेंगे। जैसे कि अगर हम ब्लैंक रिकॉर्ड इस फिल्टर को यूज़ करते हैं तो हमें सिर्फ वही ट्रांजेक्शन दिखाई देंगी जो स्टिल पेंडिंग है। और अब इनमें हम उन ट्रांजैक्शंस को वन बाय वन करके भी सिलेक्ट कर सकते हैं जो कि किसी एक पर्टिकुलर अकाउंट से बिलोंग करती हूँ। और फिर लेजर अपडेट करने का मेथड बिल्कुल वही। देखिए, ऐसे ही हम किसी पर्टिकुलर अकाउंट से रिलेटेड ट्रांजैक्शंस को आइडेंटिफाई करते रहेंगे और बल्क में उनमें अकाउंट्स अपडेट करते रहेंगे। यानी ये प्रोसेस हमने तब तक रिपीट करना है जब तक हमारे सारे के सारी ट्रांजैक्शंस में अकाउंट अपडेट ना हो जाएं। और अगर कुछ ऐसी ट्रांजैक्शन भी हैं जिनकी डिटेल फ़िलहाल हमारे पास नहीं है तो जो हमारी ट्रांजैक्शंस अपडेटेड हैं उनको हम यहाँ से सेव करके एग्जिट कर सकते हैं और जब इन्फॉर्मेशन अवेलेबल हो अगेन हम उस फाइल में एंटर करके ये रिमेनिंग काम को कंप्लीट कर सकते हैं। देखिए, अगर हम अपने इस प्रेजेंट केस की बात करें तो ऑलमोस्ट हमारी सारी की सारी ट्रांजैक्शंस अब अपडेट हो चुकी हैं और इस पूरे प्रोसेस में लगभग मेरे को तीन से लेकर चार मिनट ही लगे। चलिए अब हम अपना नेक्स्ट स्टेप शुरू करते हैं जिसमें हम इन सभी ट्रांजैक्शंस को Tally सॉफ्टवेयर में पोस्ट करेंगे, जिसके लिए सबसे पहले तो हमें फाइल सेव करनी है और फिर यहाँ हमें इस एरो पे क्लिक करना है जिसमें हमें एक ऑप्शन मिलेगा सेंड ट्रांजैक्शन टू Tally. और जैसे ही हम इस पर क्लिक करते हैं ये स्क्रीन आएगी जिसमें सबसे ऊपर तो हमारी फाइल की कंप्लीट डिटेल है और फिर यहाँ नीचे Tally में ट्रांजैक्शंस को पुश करने से पहले हमें थ्री पॉइंट इंश्योर करने हैं।
जैसे कि हमारे पीसी पे इंटरनेट कनेक्टेड है, सुवित कनेक्टर भी हमारा रनिंग पोजीशन में है और साथ में टैली सॉफ्टवेयर भी हमारा ओपन है और उसमें हमारी टारगेट कंपनी सिलेक्टेड है। ये सभी पॉइंट चेक करने के बाद हमें क्लिक करना है यस I check पे, जिसके बाद हमारी ये सभी ट्रांजेक्शन्स यहाँ से सुवित टैली कनेक्टर और टैली कनेक्टर से टैली accounting सॉफ्टवेयर में पुश होने शुरू हो जाएंगी। जैसे कि अब हम यहाँ पे मैसेज भी देख सकते हैं, हमारी ऑल 79 ट्रांजैक्शंस टैली में पोस्ट हो चुकी हैं। चलिए अब हम इस कनेक्टर और वेब एप्लीकेशन को मिनिमाइज करके ओपन करते हैं Tally Prime सॉफ्टवेयर और उसमें चेक करते हैं इन सभी ट्रांजैक्शंस को। देखिए, अभी हमने अपनी ट्रांजैक्शन सेंड की थी एक्सिस बैंक के सेविंग अकाउंट में, इसे हम ओपन कर लेते हैं। साथ में इसकी पीरियड रेंज को भी फर्स्ट अप्रैल से थर्टी सितंबर तक अगर हम सेट करके देखते हैं तो हमें ऑल 79 ट्रांजैक्शंस बिल्कुल एज इट इज़ वैसे ही मिलेंगी जैसे कि हमारी इस पीडीएफ bank statement में थी। इवन अगर हम थर्टी सितंबर का बैलेंस भी मैच करें तो वो भी bank statement के साथ प्रॉपरली मैच्ड है, यानी अब हमें फर्दर बैंक रिकंसिलेशन करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। और अगर हम किसी भी ट्रांजैक्शन को फर्दर ड्रिल डाउन करके भी देखें तो वो प्रॉपर नरेशन के साथ यहाँ पे रिकॉर्डेड है। साथ में अभी जो ट्रांजैक्शन हमने पुश की हैं उनका स्टेटस हम यहाँ पे अपनी Suvit एप्लीकेशन में भी देख सकते हैं। देखिए, इस एप्लीकेशन के जरिए ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करने में न सिर्फ हमारा टाइम सेव होता है, बल्कि हम किसी दूसरे कंप्यूटर यानी किसी दूसरी लोकेशन से भी अपने टैली सॉफ्टवेयर में ट्रांजैक्शन सेंड कर सकते हैं। चलिए अब जो हमारी नेक्स्ट ट्रांजैक्शंस हैं उनको टैली सॉफ्टवेयर में पोस्ट करने के लिए हम एक अलग दूसरा पीसी यूज़ करते हैं जिसका ऑपरेटिंग सिस्टम भी एप्पल मैक है, क्योंकि इस पीसी में तो हमें जस्ट इंटरनेट ब्राउज़र की ही ज़रूरत पड़ेगी। बिल्कुल वैसे ही हम अपनी एप्लीकेशन को ओपन करके उसी यूज़र पासवर्ड के साथ इसमें लॉगिन करेंगे और हमारा वही डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। इसमें हमें एक बार अपनी कंपनी को ज़रूर सिंक कर लेना चाहिए। देखिए, अभी जो हमने अपने बैंक में ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड की थी वो फर्स्ट अप्रैल से लेकर थर्टी सितंबर तक थी और अब हम सेम बैंक की कुछ ट्रांजैक्शन फर्स्ट अक्टूबर से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च तक रिकॉर्ड करके देखेंगे, क्योंकि इस एप्लीकेशन में जब हम सेम टाइप की ट्रांजैक्शंस रिपीट करते हैं तो इसका एआई सिस्टम हमारी हेल्प करता है। प्रोसीजर हमारा बिल्कुल वही, सबसे पहले bank statement को इंपोर्ट करने के लिए कंपनी नेम और बैंक नेम को सिलेक्ट करने के बाद हम फाइल को यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपलोड करेंगे और फाइल की प्रोसेसिंग के बाद हम उसे ओपन करेंगे। देखिए, यहाँ डिस्क्रिप्शन में कुछ कॉमन वर्ड टाइप करके एक जैसी ट्रांजैक्शंस में लेजर्स को अपडेट कैसे किया जाता है ये बात हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। लेकिन अब हम इसके एक और स्पेशल फीचर की बात करेंगे जो कि है सुजेस्टेड लेजर्स। देखिए, जैसे ही इस वेब एप्लीकेशन को यूज़ करते हुए हम अपनी ट्रांजैक्शन को रिपीट करना शुरू करेंगे, वैसे ही इसका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम हमें लेजर्स को सुजेस्ट करना शुरू कर देगा। जैसे कि हम यहाँ पे देख सकते हैं, हमारी जितनी भी एक्सपोर्ट रिसीप्ट से रिलेटेड ट्रांजैक्शंस हैं उनके लेजर तो सुजेशन में आ चुके हैं, लेकिन जैसे जैसे हम इसको और ज़्यादा यूज़ करते रहेंगे वैसे वैसे ये सुजेशन लिस्ट भी इंक्रीज होती रहेगी। अब देखिए, जिन ट्रांजेक्शन्स के लेजर हमारी सुजेशन लिस्ट में आ जाएंगे उनको हम जस्ट एक क्लिक से ही अपडेट कर पाएंगे। यानी इसका सिंपल सा मीनिंग ये हुआ कि जैसे जैसे हम इस एप्लीकेशन को यूज़ करते जाएंगे हमारा काम उतना ज़्यादा फास्ट होता चला जाएगा। देखिए, अगर हम इन ट्रांजेक्शन में लेजर्स को वन बाय वन करके अपडेट करें तो हमारा थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है, लेकिन बल्क ऑपरेशन जैसे फीचर ने हमारे काम को कई गुना फास्ट किया। और अगर हम सुजेस्टेड लेजर की बात करें तो इसमें तो हम वन क्लिक के जरिए ही बहुत सारी अलग अलग टाइप की ट्रांजेक्शन्स में एक साथ लेजर अपडेट कर पाएंगे। और इसके साथ अगर हम इन ट्रांजेक्शन को Tally सॉफ्टवेयर में सेंड करने के प्रोसेस की बात करें तो हमारे लिए यहाँ पे ये ज़रूरी नहीं है कि पहले हम इस कंप्लीट फाइल को रेडी करें। जितनी हमारी ट्रांजेक्शन रेडी हैं या फिर कुछ स्पेसिफिक ट्रांजेक्शन को भी सिलेक्ट करके हम सेंड कर सकते हैं। प्रोसीजर अगेन हमारा वही सेंड ट्रांजेक्शन टू Tally पे क्लिक करेंगे। इन सभी पॉइंट्स को चेक करने के बाद यस I have checked पे क्लिक करेंगे और उसके साथ ही ये ट्रांजेक्शन Tally में सेंड हो जाएंगी, जिसके बाद ये ट्रांजेक्शन यहाँ पे फ्रीज हो जाएंगी और रिमेनिंग ट्रांजेक्शन्स को हम अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंगली कभी भी अपडेट करके Tally में सेंड कर सकते हैं। देखिए, ये तो था मेथड कि हम अपनी bank statement की ट्रांजेक्शन्स को Tally सॉफ्टवेयर में कैसे पुश करें। और अब हम बात करते हैं sales और परचेज की ट्रांजेक्शन्स को रिकॉर्ड करने का मेथड। देखिए, अगर हम sales ट्रांजेक्शन्स की बात करें, इनको हम अलग अलग सोर्सेज से सेंड कर सकते हैं एंड सिमिलरली परचेज की ट्रांजेक्शन्स को भी हम अलग अलग सोर्सेज से सेंड कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि sales और परचेज की ट्रांजेक्शन्स अगर हमारे पास Excel शीट में अवेलेबल हैं तो उनको हम Tally सॉफ्टवेयर में कैसे सेंड करें। देखिए, ये हमारे परचेज इनवाइस हैं। इलेक्ट्रॉनिक होम अप्लायंसेज में हमारा ये बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन डील करता है। प्रॉपर ये टैक्स इनवाइस हैं जिसमें GST लगी है और ये अलग अलग टाइप के कई सारे इनवाइस हैं जिनको अभी हम Tally सॉफ्टवेयर में रिकॉर्ड करेंगे विद Inventory और विद GST। देखिए, जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया कि ये सारी ट्रांजैक्शंस हम Excel सीट के जरिए एक्सपोर्ट करना सीखेंगे, इसीलिए ये सारे इनवाइस हमें Excel सीट में चाहिए एक स्पेसिफिक परफॉर्मे में, जो कि हमारे पास पहले से ही रेडी है। चलिए प्रोसेस करने से पहले इस शीट को हम एक बार देख भी लेते हैं और डिस्कस भी कर लेते हैं। अगर हम परफॉर्मे की बात करें तो ये कुछ इस तरह से रहेगा। इसकी रो नंबर वन में रहेंगे हमारे हेडिंग्स। हेडर में हमें जो कॉलम रिक्वायर्ड हैं उनमें इनवॉइस नंबर है, डेट है, पार्टी नेम है, GST नंबर है, परचेज लेजर है, आइटम की डिटेल है, क्वांटिटी है और रेट है। देखिए, यहाँ तक के सारे कॉलम हमारे लिए कंपलसरी हैं, लेकिन इसके बाद जो कॉलम है जैसे कि amount, tax rate, CGST, SGST, IGST, grand total, ये सारे ऑप्शनल हैं। इन्हें चाहें तो हम अपनी कन्वीनियंस के लिए रख सकते हैं। और अगर हम इन कॉलम हेडिंग सीक्वेंस की बात करें तो ये अगर आगे पीछे भी हैं तो कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि इनको हम मैनुअली मैप करेंगे Suvit web application के साथ। लेकिन इन हेडिंग्स को टाइप करते टाइम हमें कुछ बातें खास तौर पे ध्यान रखनी है।
जैसे कि हेडिंग्स रो नंबर वन में ही आएंगे, यानी इस हेडर से पहले कोई भी एक्स्ट्रा लाइन नहीं होनी चाहिए, चाहे वो यूज्ड हो, अनयूज्ड हो या फिर हाइड हो। किसी भी हेडिंग में हमने डॉट, डॉलर इस टाइप के सिंबल यूज़ नहीं करने हैं। इनके अलावा बाकी सिंबल भी हमें हेडर में अवॉइड ही करने हैं। डेट का फॉर्मेट हमें D D, M M, Y Y, Y Y रखना है। और अगर हम इस कंप्लीट वर्कशीट की बात करें तो इसका साइज़ थर्टी एम बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। साथ में वर्कशीट पासवर्ड प्रोटेक्टेड नहीं होनी चाहिए। और जिस वर्कशीट का डाटा हमें अपलोड करना है वो यहाँ नंबर वन की पोजीशन पे होनी चाहिए। इससे पहले कोई भी एक्स्ट्रा शीट नहीं होनी चाहिए। इवन इससे पहले कोई हाइड शीट भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट शीट नंबर वन का डाटा ही अपलोड होता है। देखिए, हमें ऑलमोस्ट शीट कुछ इस तरह से तैयार करनी है जैसे अभी आपकी स्क्रीन पे है। इसमें पार्टी का GST नंबर अगर बिल्कुल करेक्ट है, साथ में जो आइटम के स्पेलिंग हमने यहाँ पे मेंशन किए हैं वो अगर हमारे Tally सॉफ्टवेयर में अकाउंट के साथ प्रॉपरली मैच करते हैं तो हमारा ये काम बहुत ईजिली प्रोसेस हो जाएगा। अगर किसी इनवॉइस में हमने एक से ज़्यादा आइटम बाय की हैं तो उस इनवॉइस नंबर की लाइन रिपीट होगी, एक लाइन में एक आइटम हम मेंशन करेंगे जैसे कि हमने इनवॉइस नंबर 501 में किया है। तो चलिए अब हम देखते हैं Suvit Web Application को यूज़ करते हुए इन सारी ट्रांजेक्शन्स को हम वन क्लिक से Tally सॉफ्टवेयर में कैसे सेंड करें। सबसे पहले हमें जाना है परचेज ग्रुप के इस Excel ऑप्शन में, फिर यहाँ क्लिक करके हमें अपनी फाइल अपलोड करनी है, जिसके लिए यहाँ हमने अपनी टारगेट कंपनी को सिलेक्ट करना है और यहाँ हमने सेलेक्ट करना है कि जो हमारे इनवॉइस हैं वो विदाउट Inventory हैं या फिर विद Inventory. और फिर यहाँ हमने अपनी Excel फाइल को ड्रैग एंड ड्रॉप करना है, जिसके बाद फाइल का नाम हमें यहाँ अटैचमेंट में दिखाई देगा। उसके बाद हमने इस फाइल को अपलोड कर देना है। कुछ ही देर में फाइल की प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके हमें इसे ओपन करना है। एंड then हमारा नेक्स्ट स्टेप है Excel सीट के जो हमारे हेडर हैं उनको हमने Tally फील्ड के साथ मैप करना है। देखिए यहाँ पे ये जो हेड हैं ये हमारी Excel सीट की फर्स्ट रो से इंपोर्ट हुए हैं और यहाँ हमें Tally सॉफ्टवेयर की फील्ड्स दिखाई देंगे जिनको हमें आपस में मैप करना है। जैसे इनवॉइस के लिए अगर हम यहाँ आई टाइप करते हैं तो सप्लायर इनवॉइस नंबर हमें दिखाई देगा और इसी तरह हम डेट को डेट के साथ, पार्टी को पार्टी नेम के साथ, GST को GST नंबर के साथ, परचेज को परचेज लेजर के साथ, आइटम को नेम ऑफ आइटम के साथ, क्वांटिटी को क्वांटिटी के साथ, रेट को रेट के साथ मैप करेंगे। इसके बाद अगर हम अमाउंट के कॉलम को मैप नहीं भी करते तो सॉफ्टवेयर इसे खुद कैलकुलेट कर लेता है, लेकिन नीचे हमें ऑप्शन मिलेंगे GST टैक्स लेजर को मैप करने के। देखिए यहाँ पे ये जो टैक्स लेजर के हेड हैं ये हमारी Excel सीट से इंपोर्ट नहीं हुए, ये एप्लीकेशन में इनबिल्ट हैं। इनको हमने Tally सॉफ्टवेयर में जो हमारे टैक्स के लेजर क्रिएटेड हैं उनके साथ मैप करना है। देखिए अगर एक बार हमने ये सारे कॉलम मैप कर दिए और अगली बार हम कोई सेटिंग चेंज नहीं करते तो अगेन हमें ये सारी मैपिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब हमें जस्ट यहाँ सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करना है, जिसके बाद ये फाइल ओपन हो जाएगी। देखिए इस फाइल में जितनी भी हमारी ये ब्लू कलर की एंट्रीज हैं ये सारी की सारी रिकॉग्नाइज हो चुकी हैं, यानी ये हमारी Tally फील्ड के साथ प्रॉपरली मैच करती हैं। लेकिन ये जो फील्ड ऑरेंज कलर में है ये अभी रिकॉग्नाइज नहीं हुई, इनको हमें मैनुअली अपडेट करना पड़ेगा। ऑरेंज कलर में हमें ये सजेशन मिला है, अगर ये पार्टी हमारी मैच करती है तो हम जस्ट यहाँ पे क्लिक करके इसे अपडेट कर देंगे। यानी इस एप्लीकेशन में पार्टी उसके नाम के साथ साथ GST नंबर से रिकॉग्नाइज होती है, जिसकी वजह से अगर Excel सीट और Tally मास्टर के GST नंबर में जरा सा भी मिसमैच हुआ तो ये प्रॉब्लम आ सकती है। और इसी तरह अगर हम स्टॉक आइटम की बात करें, उसके स्पेलिंग में कोई जरा सा भी मिसमैच हुआ, इवन एक स्पेस और डॉट का भी डिफरेंस हुआ, तो ये एरर आ सकती है और फिर वो सारी फील्ड हमें मैनुअल अपडेट करनी पड़ेंगी। लेकिन अगर स्पेलिंग प्रॉपर मैच है तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, जैसे कि हमारे इस केस में सारी की सारी फील्ड एकदम से क्लियर है। और अब हम नेक्स्ट स्टेप के लिए प्रोसीड कर सकते हैं, जिसमें हम सभी ट्रांजेक्शन को सिलेक्ट करके सेव करेंगे और फिर उसके बाद हम रेडी हैं इन ट्रांजेक्शन को Tally सॉफ्टवेयर में सेंड करने के लिए, जिसके लिए सबसे पहले तो ये सारी ट्रांजेक्शन हमें सेलेक्ट करनी है। उसके बाद क्लिक करना है सेंड ट्रांजैक्शन टू Tally पे। डाटा सबमिट करने का ये ऑप्शन पॉपअप हो जाएगा जिसमें हमारी ट्रांजैक्शन की डिटेल होंगी। उसके बाद ये थ्री पॉइंट हमें चेक करके यस I check पे क्लिक करना है, जिसके बाद ये सारी ट्रांजैक्शन Tally सॉफ्टवेयर में पुश होने शुरू हो जाएंगी और कुछ ही देर में ये प्रोसेस कंप्लीट भी हो जाएगा। तो चलिए अब हम स्विच करते हैं अपने इस दूसरे पीसी पे जहां हमारा Tally सॉफ्टवेयर इंस्टॉल्ड है और चेक करते हैं अपने इन ट्रांजैक्शन को जो अभी हमने पुश की हैं। और जैसे कि यहाँ हम अपना परचेज रजिस्टर देख सकते हैं, ऑल 24 ट्रांजैक्शन वैसे ही रिकॉर्ड हुई हैं जैसे कि हमने पुश की थी। हम अगर अपनी इस फर्स्ट ट्रांजैक्शन को फर्दर ड्रिल डाउन करके देखें, देखिए इसकी जर्नल एंट्री बिल्कुल वैसे ही रिकॉर्ड हुई है जैसे कि हमारी रिक्वायरमेंट होती है। इसके अलावा अगर हम अपनी इन सारी ट्रांजैक्शन को GST की परचेज रिटर्न जो कि GSTR 2 होती है उसमें भी अगर हम चेक करें तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि ये ट्रांजैक्शन प्रॉपर वे में कैप्चर हुई है। देखिए न सिर्फ Tally बल्कि अगर हम अपनी Suvit Web Application में भी इन ट्रांजैक्शन का स्टेटस देखें तो हमें यहाँ पे साफ तौर पे दिखाई देगा। इवन इसके डैशबोर्ड में हम अब तक की वर्क प्रोग्रेस भी देख सकते हैं कि कितनी ट्रांजैक्शन हमने सेंड की, कितनी फाइल कंप्लीट की, कितना टाइम सेव किया। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि sales की ट्रांजैक्शन को पोस्ट करने का प्रोसीजर क्या रहेगा Suvit Web Application को यूज़ करते हुए। देखिए ये हमारे sales के आइटम इनवाइस हैं जो कि प्रॉपर टैक्स इनवाइस हैं GST के साथ। इनमें इंटरस्टेट ट्रांजैक्शंस भी हैं, इंट्रास्टेट ट्रांजैक्शंस भी हैं, कैश भी हैं, क्रेडिट भी हैं, यानी ये वैरायटी ऑफ ट्रांजैक्शंस हैं। लेकिन आज के इस सेशन में इन सभी ट्रांजैक्शन को हम Excel सीट से एक्सपोर्ट करके देखेंगे जिसको हमने पहले से ही प्रिपेयर करके रखा है। चलिए इसे ओपन करके एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए ये हैं हमारी sales की ट्रांजैक्शंस जिनको अभी हम Tally में सेंड करेंगे। और अगर हम इस शीट को प्रिपेयर करने के परफॉर्मे की बात करें तो ऑलमोस्ट ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे कि हमने परचेज की ट्रांजैक्शंस में डिस्कस किया था। इसके हेडर में अगर हम रिक्वायर्ड कॉलम्स की बात करें तो invoice number, date, party name, GST number, place of supply, sales ledger account, item, quantity, rate, देखिए, ये तो सारे मैंडेटरी कॉलम्स हैं, रिमेनिंग जो टैक्स से रिलेटेड यहाँ पे कॉलम है उनको आप अपनी कन्वीनियंस के लिए बना सकते हो। लेकिन इस डाटा शीट को प्रिपेयर करते टाइम हमें कुछ बातें खास तौर पे ध्यान रखनी है, जैसे कि इस शीट की रो नंबर वन में हेडर ही आएगा। हेडर में हमें डॉट डॉलर जैसे सिंबल्स यूज़ नहीं करने। डेट का फॉर्मेट भी हमें कुछ ऐसे रखना है। और जब हम इस फाइल को एक्सपोर्ट करें तो ये शीट यहाँ नंबर वन पोजीशन पे ही होनी चाहिए। साथ में ये वर्कशीट पासवर्ड प्रोटेक्टेड भी नहीं होनी चाहिए। पार्टी नेम, GST नंबर और आइटम के स्पेलिंग हमारे टैली मास्टर्स के साथ बिल्कुल मैच करने चाहिए। अगर एक इनवाइस में एक से ज़्यादा आइटम्स हैं तो हम सेम इनवाइस नंबर के साथ लाइंस को रिपीट करेंगे। देखिए, अगर हम इस शीट को प्रिपेयर करने की बात करें तो इसे कोई भी ऐसा पर्सन बना सकता है, चाहे उसे accounting की नॉलेज हो या फिर ना हो। और अगर एक बार ये शीट प्रिपेयर हो जाए तो फिर हम बहुत ईजिली इन ट्रांजेक्शन को टैली में सेंड कर सकते हैं। इट मीन्स हमें टैली सॉफ्टवेयर की भी प्रॉपर नॉलेज नहीं चाहिए। बहुत से बिजनेस ऐसे भी हैं जिनके पास बिलिंग के लिए अलग से सॉफ्टवेयर है। उस सिचुएशन में ये सारी इन्फॉर्मेशन हम एक्सेल सीट में इंपोर्ट करके इस फॉर्मेट के अकॉर्डिंगली सेट करके टैली में बहुत ईजिली सेंड कर सकते हैं। देखिए, इस डाटा शीट में हमारे पास कुल मिला के 37 आइटम इनवाइस हैं विद GST। अब इन सारे इनवाइसेस को टैली सॉफ्टवेयर में पोस्ट करने के लिए हमें हार्डली थ्री टू फोर मिनट ही लगेंगे, जिसका प्रोसेस भी बहुत सिंपल है। हमें सेल्स के इस एक्सेल ऑप्शन में यहाँ अपलोड पे क्लिक करना है एंड देन यहाँ पे हमें अपनी कंपनी नेम को सिलेक्ट करना है और फिर यहाँ हमें सेलेक्ट करना है कि हमारे इनवाइस विद इन्वेंट्री है या फिर विदाउट इन्वेंट्री। एंड देन यहाँ पे क्लिक करके हम अपनी फाइल को सिलेक्ट करके ओपन करेंगे। इसे हम ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हैं, जिसके बाद फाइल को हम यहाँ अटैचमेंट में भी देख सकते हैं और फिर यहाँ पे क्लिक करके हम अपनी फाइल को अपलोड कर देंगे। कुछ ही सेकंड्स में हमारी फाइल प्रोसेस भी हो जाएगी। इस फाइल में टोटल कितनी ट्रांजैक्शंस हैं उसकी डिटेल हमें यहाँ पे दिखाई देगी एंड देन हमें यहाँ पे क्लिक करके इस फाइल को ओपन करना है और इसमें भी सबसे पहले तो हमें हेडर्स को मैप करना है। देखिए, ये सारे हेडिंग्स हमारी एक्सेल सीट के रो नंबर वन से इंपोर्ट हुए हैं और इनको यहाँ हमने टैली फील्ड के साथ मैप करना है। जैसे कि इनवॉइस नंबर टैली में एज ए रेफरेंस नंबर आता है तो उसके साथ मैप करने के लिए हमें जस्ट यहाँ आर प्रेस करना है, फिर इसे सेलेक्ट करके हम मैप कर देंगे। और इसी तरह डेट को डेट के साथ, पार्टी को पार्टी अकाउंट नेम के साथ, GST को GST नंबर के साथ, पीओएस को प्लेस ऑफ सप्लाई के साथ, सेल्स लेजर को सेल्स लेजर के साथ, आइटम को नेम ऑफ आइटम के साथ, क्वांटिटी को क्वांटिटी के साथ और रेट को रेट के साथ मैप करेंगे। इसके अलावा जो हमारी एक्सेल सीट में यहाँ एक्स्ट्रा कॉलम थे इनको मैप करने की जरूरत नहीं है, लेकिन नीचे यहाँ जो टैक्स लेजर्स हैं इनको मैप करने की जरूरत पड़ेगी। जैसे SGST को हम SGST अकाउंट के साथ, CGST को CGST अकाउंट के साथ और IGST को IGST अकाउंट के साथ। और अब इस प्रोसेस को कंप्लीट करने के बाद हमें यहाँ सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करना है, जिसके बाद हमारी ये फाइल ओपन हो जाएगी। और जैसे कि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि इस फाइल में जितनी भी ये ऑरेंज कलर की फील्ड होंगी ये रिकॉग्नाइज नहीं हुई, इनको हमें मैनुअल अपडेट करना होगा। लेकिन जितनी भी ये इन्फॉर्मेशन ब्लू कलर में है ये प्रॉपरली अपडेटेड है। देखिए, ये अपडेशन करने से पहले अगर हम इसकी रिमेनिंग फील्ड भी एक बार स्टडी करें यहाँ पे क्वांटिटी और रेट के कॉम्बिनेशन से अमाउंट ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हुआ है और साथ में GST भी प्रॉपरली कैलकुलेट हुई है। तो चलिए अब जो हमारे फील्ड पेंडिंग है उन्हें हम अपडेट करते हैं। देखिए यहाँ पार्टी नेम में राम शर्मा इसलिए रिकॉग्नाइज नहीं हुआ क्योंकि टैली सॉफ्टवेयर में ये अकाउंट क्रिएटेड नहीं है। और अब इस अकाउंट को टैली सॉफ्टवेयर में हम यहीं से क्रिएट कर सकते हैं, जिसके लिए हमें जस्ट यहाँ क्रिएट लेजर पे क्लिक करना है। अगर ये रजिस्टर्ड पर्सन है तो यहाँ पे GST नंबर और उसके बाद यहाँ नेम में पार्टी नेम जो कि राम शर्मा है, लेजर टाइप में सन्ड्री डेबिटर्स क्योंकि ये हमारा कस्टमर है। इसके अलावा रिमेनिंग इन्फॉर्मेशन भी हम यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं, अदरवाइज हम ऐड पे क्लिक करके इस अकाउंट को क्रिएट करेंगे और उसके बाद ऑटोमेटिकली यहाँ पे अपडेट भी हो जाएगा। और इसके बाद पार्टी नेम में जो हमारी नेक्स्ट पेंडिंग फील्ड है वो है डॉक्टर बी एस राठौर की। देखिए ये एक कैश इनवाइस है जिसमें हमें पार्टी का अकाउंट क्रिएट करने की जरूरत नहीं होती। और बिल्कुल इसी तरह सुरेश कुमार भी एक कैश इनवाइस है तो इसमें भी हम कैश अकाउंट को ही सिलेक्ट करेंगे। और इसके साथ ही पार्टी अकाउंट नेम की हमारी सभी फील्ड क्लियर हो चुकी हैं। देखिए ये वेब एप्लीकेशन पार्टी को उसके GST नंबर से रिकॉग्नाइज कर लेती है, इसलिए इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती। चलिए अब हम अपडेट करते हैं आइटम की फील्ड को, और इसमें हमारी पेंडिंग फील्ड है प्रोविजन एलईडी टीवी 24 इंच की। देखिए अब इसके यहाँ पे दो रीज़न हो सकते हैं, या तो ये अकाउंट टैली सॉफ्टवेयर में क्रिएटेड नहीं है या फिर इसके स्पेलिंग मिसमैच है। अब ये चेक करने के लिए हमें जस्ट इस पर क्लिक करके इसे सर्च करना है। देखिए ये अकाउंट यहाँ पे अवेलेबल है, इट मीन्स इसके स्पेलिंग थोड़े बहुत मिसमैच हैं। और अब इसी तरह रिमेनिंग इनवाइसेस में भी हम इसे मैनुअली अपडेट कर देंगे। देखिए अब इसके साथ ही हमारी सभी फील्ड एकदम से क्लियर हैं, यानी अब हम अपने नेक्स्ट स्टेप के लिए जाएंगे जिसमें हम सभी ट्रांजेक्शन को सिलेक्ट करके एक बार सेव करेंगे। और अब हम रेडी हैं इन ट्रांजेक्शन को टैली में पोस्ट करने के लिए, जिसके लिए इन ट्रांजेक्शन को हम एक बार फिर से सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद हम क्लिक करेंगे यहाँ सेंड ट्रांजेक्शन टू टैली पे, जिसके बाद स्क्रीन कुछ इस तरह से आएगी जिसमें हमारी ट्रांजेक्शन्स की डिटेल होगी। और अब इन ऑल थ्री पॉइंट्स को चेक करके हमें क्लिक करना है यस I have checked पे, जिसके बाद ये सारी ट्रांजेक्शन हमारे टैली accounting सॉफ्टवेयर में सेंड होनी शुरू हो जाएंगी और कुछ ही देर में ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए अब इन ट्रांजेक्शन्स को हम टैली सॉफ्टवेयर में भी चेक करते हैं, जिसके लिए पहले ओपन करते हैं sales अकाउंट। देखिए यहाँ पे सारी की सारी ट्रांजेक्शन्स प्रॉपरली रिकॉर्डेड हैं। इवन अगर हम किसी भी ट्रांजेक्शन को फर्दर ड्रिल डाउन करके देखें, यहाँ पे transactions with inventory with GST properly recorded हैं। इसके अलावा sales की इन सभी ट्रांजैक्शंस को अगर हम GST रिटर्न में भी चेक करें तो यहाँ पे भी हम देख सकते हैं ये प्रॉपरली कैप्चर हुई है। इवन इस फाइल का स्टेटस हमें यहाँ वेब एप्लीकेशन में भी दिखाई देगा। देखिए एक्सेल सीट के जरिए हम सेल्स परचेज की ट्रांजैक्शन तो रिकॉर्ड कर ही सकते हैं, लेकिन अगर हमारे पास बैंक स्टेटमेंट भी एक्सेल में है तो उसका प्रोसीजर भी बिल्कुल सेम वैसे ही है जैसे कि हमने पीडीएफ फाइल से बैंक स्टेटमेंट को अपलोड किया था। जैसे कि हमारे एसबीआई अकाउंट की bank statement excel में है, बिल्कुल वैसे ही सबसे पहले तो हम ड्रैग एंड ड्रॉप करके इसे अपलोड करेंगे।
एंड then अपने लेजर अकाउंट इसमें हमें अपडेट करने हैं। और अगर कोई अकाउंट नहीं है तो उसे भी हम यहीं से क्रिएट करके अपडेट कर लेंगे और फिर हम इस फाइल को सेव करके टैली में सेंड कर देंगे। यानी अब हम कुल मिला के ये कह सकते हैं कि Suvit Web Application को यूज़ करना एक बेहद ईजी सा काम है, जिसे यूज़ करके हम अपना बहुत सारा टाइम सेव कर सकते हैं और साथ में हम टैली सॉफ्टवेयर में किसी दूसरे पीसी यानी किसी दूसरी लोकेशन से भी ट्रांजेक्शन्स को सेंड कर सकते हैं। एक बार इस वेब एप्लीकेशन को आप खुद से यूज़ करके जरूर देखिएगा। इनिशियली स्टेज पे ये 100% फ्री है और साथ में आपको ये वेब एप्लीकेशन कैसे लगी अपने कमेंट्स जरूर लिखिएगा और साथ में अपने वैल्यूएबल सजेशंस जरूर भेजिएगा। इस सेशन में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you very much.